चावल अगर सफ़ेद सफ़ेद और खिले खिले बने ना तो खाने का मज़ा दोगुना हो जाता है। तो आज मैं आपको सारी टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे आपके कोई भी क्वालिटी के rice हो, मान लो कि अगर आपके पास है घटिया क्वालिटी के rice, फिर भी आपके rice बनेंगे बिल्कुल खिले खिले और बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepika और stay healthy with Deepika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो khile khile chawal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं ये छोटे वाले rice, जिनको सोना rice भी बोला जाता है। आप कोई भी rice ले सकते हैं, उनसे भी आपका जो rice बनेगा बिल्कुल खिला खिला और सफ़ेद सफ़ेद बनेगा। बिल्कुल सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं शेयर करूंगी जिससे आपके जो rice बनेंगे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। सारे मेजरमेंट मैं आपको बताऊंगी, उसी मेजरमेंट के साथ आपने करना है। तो ये देखिए मैंने एक गिलास भर के ये rice ले लिए हैं। पहले हम इनको धो लेंगे अच्छे से दो से तीन बार, जो इनके ऊपर डस्ट लगी होती है ना वो सारी की सारी हमने क्लीन करनी है। तो ये देखिए हमने दो से तीन बार अच्छे से इन्हें वॉश करना है, बिल्कुल भी पानी में डिप करके इन्हें नहीं छोड़ना है। और ये देखिए अब हम लेंगे एक चौड़ा बर्तन, जैसे जिसका मुंह चौड़ा हो ना, इस तरह का अगर आप बर्तन लेंगे ना तो उससे भी आपके rice हैं वो खिले खिले बनते हैं। तो ये देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसी गिलास से मैं मेज़रमेंट कर रही हूँ। इसी गिलास से मैंने एक गिलास भर के चावल लिया था और इसमें मैं सवा दो गिलास पानी डाल रही हूँ, यानी कि दो गिलास भर के पानी डाल रही हूँ और थोड़ा सा और मैंने एक्स्ट्रा पानी डाला है आधा गिलास से नीचे। या फिर मेजरमेंट आप इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे आप डिप करोगे ना तो ये जो पहला कट आता है हमारी उंगली का, यहाँ तक पानी होना चाहिए, यानी rice के ऊपर हमने उंगली रखनी है, न कि कढ़ाई के ऊपर। rice को पहले परफेक्ट लेवल बना लेना है और पानी का लेवल है वो इस उंगली के इस पोरवे तक होना चाहिए। थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया है देसी इसमें और आधा नींबू निचोड़ दिया है। इससे भी जो हमारे rice है बिल्कुल खिले खिले बनते हैं और रंग बिल्कुल सफ़ेद बनता है। पानी में जब बॉईल आ जाएगा, पहले हमने हाई फ्लेम पे इसे पकने देना है। जब ये बॉईल आना स्टार्ट हो जाएगा ना तो हम इसके ऊपर कवर कर देंगे, ढक्कन ढक देंगे पाँच मिनट के लिए और बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने इसे पकने देना है। पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को आधा कर देंगे और लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए इसे पकने देंगे। दस मिनट के बाद जो है इसका पानी सारा सूख जाएगा, ये देखिए इस तरह से, और इसे ढक देंगे बिल्कुल पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे गैस का फ्लेम हमने बंद कर देना है, बिल्कुल भी ढक्कन नहीं हटाना है। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद जब हम ढक्कन हटाते हैं ना, कितने खिले खिले rice बने हैं। ये अभी आपको हल्के फुल्के स्टिकी लग रहे होंगे, लेकिन हल्के से भी ये ठंडे हो जाएंगे ना, बिल्कुल एक एक दाना इसका अलग अलग दिखेगा आपको, एक एक दाना बिखर जाएगा इस rice का। कोई भी rice हो बिल्कुल खिले खिले आपके चावल बनेंगे अगर आप इन्हीं टिप्स एंड ट्रिक्स से बनाएंगे। अभी ये स्टिकी हल्के फुल्के आपको लग रहे होंगे वीडियो में, लेकिन ये बहुत ज़्यादा खिले खिले बने हैं। थोड़े से ठंडे होने के बाद तो बिल्कुल एक एक दाना इसका बिखर जाता है। तो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करते हुए आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर ही बताइएगा, और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.